दोस्तो अगर आप सच में छटी मैया की किरपा पाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखें जै हो छटी मैया की छटी मैया का आश्री बात आपके परिबार पर सदैब बना रहे मा के लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तो छट पूजा में छटी मैया को ये तीन चीजें कभी मत चड़ाना भूलकर भी ऐसी छट पूजा कभी मत करना गोर पाप लगता है और ब्रत तूट जाता है छटी मैया कुरूदित हो जाती है दोस्तो आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाना ना भूलें दोस्तो हिंदी पंचांग के अनुसार छट हर बर्ष कार्तिक मास के शुकुल पक्च की शष्ठी यानी छटी तिती पर मनाया जाता है ये हमेशा दीपाबली के छे दिन बाद पढ़ता है जो नहाय खाई की परंपरा से प्रारम होता है ये बरत करने बाले बरत धारी 36 घंटे तक निरजला बरत रखते हैं जिसके बाद छटी माया की अराधना और सूरिदेप को अर्ग देने के बाद इस बरत का समापन किया जाता है दोस्तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि ऐसी कौन सी महिलाएं हैं जिने छट पूजा नहीं करनी चाहिए लगता है घोर पाप और बरत तूट जाता है छट मया क्रोधित हो जाती हैं दोस्तो छट पूजा का बरत ऐसी महिलाएं गलती से भी ना रखें अन्यता आपकी संतान की मिर्तियू हो सकती है पती पर भारी संकट आ सकते हैं उल्टा आप पाप के भागिदार बन सकते हैं ऐसी महिलाएं छट पूजा से रहें दूर दोस्तो कारतिक मास की सष्ठी को छट मनाई जाती हैं छटे दिन पूजी जाने बाली सष्ठी को बिहार में आसान भाशा में छटी मया कहकर पुकारते हैं माननेता है कि छट पूजा के दोरान पूजी जाने बाली ये माता सूर्य भगवान की बहन है इसी लिए लोग सूर्य को अर्धन दे कर छट मया को प्रसन करते हैं बही पुरानों में मा दुर्गा के छटे रूप कात्यानी देवी को भी छट माता का ही रूप माना जाता है छट मया को संतान देने बाली माता के नाम से भी जाना जाता है माननेता है कि ये पर्ग संतान के लिए मनाया जाता है खास कर वो जोड़े जिनें संतान की प्राप्ती नहीं हुई है तो वो छट का ब्रत रखते हैं बही सभी अपने बच्चों की सुक शान्ती के लिए छट मनाते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कुछ ऐसी महिलाई भी हैं जिनें छट पूजा का ब्रत गलती से भी नहीं रखना चाहिए ये सबसे बड़ा घोर पाप माना जाता है महिलाएं ऐसी गलती कभी ना करें तो चलिए जानते हैं दोस्तो शास्तरों के अनुसार जो लोग अधूरी शादी करते हैं वो शास्तर का अपमान करते हैं अधूरी शादी जैसे की कोट मेरिज और शादी के बिना ही संतान की उत्पत्ती कर देना सबसे बड़ा पाप है ऐसे में छट पूजा का ब्रत ऐसे लोगों को अपनी संतान के लिए कभी नहीं रखना चाहिए क्योंकि आपने हिंदू रिती रिबाजों के अनुसार साथ फिरे नहीं लिए हैं और बही बिन शादी के जब ऐसे लोग साथ में रहते हैं तो समाज में ऐसा रिष्टा कलंकित होता है इसलिए ऐसी इस्तरी किसी भी धार्मे कारे में तबी ही सफलबा शामिल हो सकती है जब वो अगनी के साथ फिरे ले ले ऐसी शादी को ही शास्तरों में सरवशेष्ट माना जाता है ऐसे में अगर आपकी अधूरी शादी है तो आप छट पूजा कभी न करें आपके ऐसा करने से छटी मईया का अपमान माना जाएगा और आपको पाप लग सकता है दोस्तों शास्तरों के अनुसार इस ब्रत को सच्छे मन से रखना चाहिए अगर कोई महिला शौक में यानि बेमन से इस ब्रत को रखती है तो उसके पती या संतान की मिर्ट्यू या उन पर कष्ट आ सकते हैं सची श्रद्धा के साथ छट पूजा का ब्रत रखना चाहिए इस ब्रत के सफल होने से संतान सुक की प्राप्ति होती है संतान को कष्ट कभी नहीं आते छटी मईया क में सुक समर्दी धन की प्राप्ति होती है छटी मया की पूजा से सभी मनों कामनाय होती है पूरी दोस्तों बहीं कुबारी कन्याय और पुरुष भी छट पूजा कर सकते हैं छट पूजा का फल कई गुना प्राप्त होता है इससे ब्यक्ति के सभी पाप खतम हो जाती है और स दोस्तो अब ये भी जान लेते हैं कि छट मईया को ऐसी कौन सी तीन चीजे हैं जो नहीं चड़ानी चाहिए बहयंकर पाप लगता है दोस्तो नमबर एक सूर्य भगबान को अर्ग देने के लिए तांबे का लोटा ही प्रियोग करें लेकिन भूल कर भी चांदी इस्टील, शीशा और प्लास्टिक के बरतन से अर्ग नहीं देना चाहिए इससे बरत तूट सकता है दोस्तो नमबर दो, बरत के दोरान घर में कभी भी मासाहार ना बनाए और ना ही परिबार में किसी को खाने दे साथी साथ, बरत के दोरान घर में मदिरा आदी या धुर्म पान भी नहीं करना चाहिए दोस्तो नमबर तीन, छटी मया का प्रसाथ बहुती शुद्धा के साथ बनाय जाता है उनका प्रसाथ हमेशा ऐसे चूले पर बनाए जिसे ताजा लीपा गया हो यदि गैस पर बना रहे हो तो गैस इस टोप को अच्छी तरह से धोलें पहले से बने चूले पर कभी परसाथ ना बनाएं इसके लिए नया चूला ही बनाएं दोस्तो नमबर चार, सूरे को अर्ग देने से पहले कभी भी भोजन गिरन ना करें गोर पाप लगेगा, ब्रतिधारी लोगों को पहले और दूसरे दिन सूरी को जल देने के बाद ही भोजन करना चाहिए नमबर पांच, छटी मया से मागी मननत अगर पूरी हो जाए तो आपको अपनी मननत को पूरा होने की विशेश पूजा जरूर करनी चाहिए अनिथा मया के प्रकोप का सामना करना पढ़ सकता है नमबर छे, घर में प्याच और लहसुन का प्रियोग इन चार दिनों तक भूल कर भी ना करें इससे जीबन में आपको बहुत बुरे दोड से गुजरना पढ़ सकता है इस समय लहसुन प्याच बगैरा से दूरी बना लें दोस्तों नमबर साथ छट का बिरत करने बालों को जमीन पर चार दिन तक सोना चाहिए छट पूजा बाले कमरे में ही अपना आसन लगाना चाहिए ऐसे में आपको छट मया का ध्यान करते रहना चाहिए इस से मा आपके बिरत को संपूर्ण करती है और कोई भी बिगन बाधा नहीं आती नमबर आट जिस जगा पर प्रसाथ बन रहा हो बहां साधरन भोजन भी नहीं बनाना चाहिए साथी साथ उस इस्थान पर खाना भी बरजित है दोस्तों नमबर नौ प्रसाथ बनाते हुए नमक का हाथ भी किसी पूजा के बस्तू या प्रसाथ से नहीं चुना चाहिए दोस्तों नमबर दस पूजा के दौरान अपनी बानी को बुरी बातों से थोड़ा दूर रखे जुबान पर गंदे बिचार भी नहीं लाना चाहिए चटी मया का आशरी बात पाने के लिए मन में गंदे बिचार नहीं लाने चाहिए दोस्तों नमबर ग्यारा घर में पूजा के दौरान जूटे बरतन और गंदे कपडों का धेर बिलकुल नहीं होना चाहिए इससे चटी मया कुरोदित हो जाती है और ब्रत तूट जाता है चटी मया को साप सपाई बहुत पसंद है ब्रत के दौरान अपने घर को साप सुतुरा रखें और गंगा जलसे छड़काप अबश्य कर लें इससे पूरा घर पवित्र हो जाता है और चटी मया का आशरी बात प्राप्त हो जाता है दोस्त तो आप में से कौन-कौन चटी मया का आशरी बात पाना चाहता है तो सचे दिल से कमेंड बॉक्स में लिखें जै हो चटी मया की चट मया के लिए एक लाइक तो बनता है